गुद मॉर्निंग फ्रेंड्स मेरे यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत हैं आज हम बात करेंगे वेस्टिस कमबोसिस यह हम सब चानते हैं कि हम जो भी कुछ करते हैं यह खाना पीना हमारी आद में जाता हैं इसी आद से यह खाना काफी समय तक रहता हैं पर यह आप यह नहीं जानते हैं कि हमारी आद में दूर तरह के बैक्टिरिया होते हैं एक गुड बैक्टिरिया और दूसरा बैड बैक्टिरिया गुड बैक्टिरिया जो हमारे सरीर में पैदा होते ही और दूसरा है बैड बैक्टिरिया खतम करने का काम करता हैं लेकिन बढ़ती उम्रक के साथ साथ गलत खानपान की वज़े से हमारे आथ बहुत सारे बैड बैक दिरी दिरी ये बैक्टिरिया का शिकार होने लगते हैं अंदर से बहुत कमजोर हो जाते हैं और उम्र से पहले ही कमजोर और छूच रहने लगते हैं इन सब भी बातों को ध्यान में रखते हुए बैस्टी ने कंबोसिस खास चीजे होती इसका ये फाइदा बताया हैं कंबोस इसे खाने से हमारी आत के अंदर साफ हो जाती हैं हमारी पाचन सकती बढ़ जाती हैं इसके बैक्टिरिया उसे लड़ने की ताकत बढ़ जाती हैं और हमारे सरीर में काम करने की शमता हो जाती हैं कंबोसिस को कैसे खाना चाहिए कंबोसिस का कैप्शूल खाने में 30 मिनट के लिएस्टिड डिस्ट्टीबेटर बननेपर केवब दल के रहिक अब को मेरी वीडियो एक्छी लगी है तो अपना फ्रेंड्स में शेयर करें और अच्फी